Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, आज इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे कि जो कल सुप्रीम कोर्ट की हियरिंग हुई थी 18 July 24 को, उसके आउटकम के अकॉर्डिंग क्या रीनीट हो सकता है या रीनीट नहीं हो सकता है, तो इस विषय पर हम इस वीडियो में चर्चा करेंगे। क्या रहे कल के की पॉइंट्स, उसके बारे में भी हम बात करेंगे। तो ये कल के सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर है जजमेंट का, उसमें सुप्रीम कोर्ट ने एनटीए को ये डायरेक्ट किया है कि वो सभी स्टूडेंट्स का रिजल्ट शो करेगा और वो रिजल्ट शो करेगा 20 July 24 दोपहर 12 बजे तक, यानी कि कल दोपहर 12 बजे तक एनटीए द्वारा ये रिजल्ट जारी किया जाएगा, जिसमें सेंटर वाइज और सिटी वाइज ये रिजल्ट होगा, जिससे हमें एक ये आइडिया होगा कि कौन से सेंटर पर एकदम से कितनी हाई रैंक जा रही है, ये हम देख सकते हैं और ये सभी स्टूडेंट देख सकते हैं। तो सुप्रीम कोर्ट ने ये तो एक अच्छा काम किया है, जिसके लिए आ, हम सुप्रीम कोर्ट का धन्यवाद अदा करते हैं, क्योंकि इससे ये देखने को मिलेगा कि कौन से सेंटर पर चीटिंग हुई है, इसका आइडिया हम भी लगा सकते हैं उसमें। अब दूसरी बात, सुप्रीम कोर्ट ने ईओयू की वो रिपोर्ट भी मांगी है जो इनिशियल रिपोर्ट थी, यानी कि 5 मई को जो स्टूडेंट पकड़े गए थे उनकी रिपोर्ट मांगी है। और सीबीआई से पहले, जो सीबीआई को बाद में टेक ओवर हुआ है ये केस, लेकिन उससे पहले की जो इन्वेस्टिगेशन है, उसके पहले के जो इन्वेस्टिगेशन के थ्रू जो मटेरियल ईओयू को मिले हैं उसकी रिपोर्ट ये सुप्रीम कोर्ट ने 20 July को मांगी है, यानी कि बिहार पुलिस है वो रिपोर्ट देगी सुप्रीम कोर्ट को, जिससे एक ये आइडिया हो जाएगा कि ये पेपर मास लेवल पर है या फिर लोकल लेवल पर है, क्योंकि अभी तक सुप्रीम कोर्ट इस बात से एग्री नहीं हुआ है कि ये पेपर लोकल लीक है या मास लीक है। तो इसको पुख्ता करने के लिए ये ईओयू की रिपोर्ट मांगी गई है। तो ये मेनली दो पॉइंट्स कल के हियरिंग में देखने को मिले हैं और ये आपने सुन भी लिया होगा इनके बारे में। अभी जो नेक्स्ट हियरिंग है वो 22 July 24 को साढ़े दस बजे ही हो जाएगी। अब जो मेन मुद्दा ये है कि जो कल हियरिंग हुई थी, ये हियरिंग पूरे दिन ही चली थी। ये चार केसेज पहले हियरिंग हुई थी, उसके बाद पांच से सात तक के जो केसेज थे वो सारे के सारे कल पूरे दिन ही सुने गए थे। और पूरे दिन की सुनवाई में ये सामने निकल कर आ रहा है कि अभी तक सुप्रीम कोर्ट को ये पता नहीं लगा है कि ये पेपर मास लेवल पर है या लोकल लेवल पर है, इसलिए उन्होंने ईओयू की रिपोर्ट मांगी है। हालांकि एनटीए ने अभी काफी कोशिश की है इसको लोकल लेवल करार देने की, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने काफी बार ये कहा है कि क्या टेलीग्राम पर, व्हाट्सएप पर ये पेपर लीक हुआ है, काफी स्टूडेंट्स के पास पहुँचा है। सीजेआई ने ये भी जानने की कोशिश की कि आखिरी ये लीक कहाँ हुआ है, ट्रांसपोर्टेशन के दौरान लीक हुआ है या स्कूल में लीक हुआ है, कब लीक हुआ है, इसका टाइमिंग क्या है। तो अभी टाइमिंग के बारे में भी पता नहीं लगा है कि ये कितने बजे लीक हुआ और कैसे लीक हुआ है। तो टाइमिंग के बारे में कि ये पाँच तारीख को लीक हुआ था या फिर ये चार मई को ही लीक हो गया था, उसके लिए ये ईओयू की रिपोर्ट मांगी गई है। तो इसमें जब सारा एक बार हम कंक्लूजन देखते हैं इसका, कल की हियरिंग का, तो उससे यही प्रतीत हो रहा है कि सुप्रीम कोर्ट भी अभी तक यही मान रहा है कि ये पेपर अभी मास लेवल पर लीक नहीं हुआ है, क्योंकि ऐसे जो एविडेंस हैं वो न तो पिटिशनर अवेलेबल कर पाए हैं और न ही हमारे को लग रहा है कि जो सीबीआई की रिपोर्ट है उसमें इस प्रकार के तथ्य सामने आए कि ये मास लेवल पर लीक हुआ है। हालाँकि कल की हियरिंग में सुप्रीम कोर्ट की जो रिपोर्ट थी उसके बारे में ऐसा कुछ नहीं कहा गया। यही एनटीए द्वारा एक बार कहा गया है कि ये अभी तक 153 स्टूडेंट ने ये पेपर लीक में शामिल हैं और उसमें जो पेपर लीक में शामिल हैं 54 कैंडिडेट्स 54 कैंडिडेट्स को डिबार्ट कर दिया है नेक्स्ट ईयर एग्जाम के लिए और बाकी को, बाकी का रिजल्ट रोक लिया है। तो इस प्रकार की ये चर्चाएँ हुई कि अभी तक 153 कैंडिडेट्स को ही इसके बारे में आ, फायदा मिल चुका है, मिल आ, मिला हुआ है या फिर लीक में 153 कैंडिडेट ही अभी तक शामिल हैं। इसके बाद में सुप्रीम कोर्ट में कल ये भी पॉइंट उठाया गया कि जो 9 और 10 अप्रैल को जो दोबारा से विंडो ओपन की गई थी, ये क्यों की गई थी। तो एनटीए का ये कहना है कि राजस्थान हाईकोर्ट द्वारा ये कहा गया था कि ये विंडो दोबारा से ओपन की जाए क्योंकि उसमें एक पिटीशन लगी थी और कोर्ट ने ये कहा था कि ये विंडो दोबारा ओपन किया जाए, इसलिए नाइन्थ और टेंथ को दोबारा ओपन की गई थी। और उसमें जो स्टूडेंट टोटल रजिस्टर्ड हुए थे उसमें 15,093 स्टूडेंट रजिस्टर्ड हुए थे और उसमें एक लाख आठ हजार की रैंक तक 44 कैंडिडेट हैं उसमें, यानी कि 575 मार्क्स से अबोव वाले कैंडिडेट इसमें 44 कैंडिडेट हैं जिन्होंने 9 और 10 अप्रैल को registration किया था। हालाँकि इस बात में कितनी सच्चाई है ये तो हम नहीं मान सकते क्योंकि एनटीए पहले भी अपने बातों को गोलमाल करते हुए आया है, जो हमने ग्रेस मार्क्स के रिगार्डिंग देखा है, क्योंकि ग्रेस मार्क्स के रिगार्डिंग भी इसने काफी गोलमाल किया था। तो इस बात में कितनी सच्चाई है कि ये पंद्रह हजार तिरानवे कैंडिडेट ही, क्योंकि टाइम्स ऑफ इंडिया का जो आर्टिकल आया था उसमें चौबीस हज़ार दो सौ छियालीस कैंडिडेट निकल के सामने आ रहे थे, क्योंकि उसने जब चौबीस मार्च को इस प्रकार का नोटिस दिया था, ये एक आर्टिकल छापा था कि इतने स्टूडेंट इस स्टेट से हैं और इतने, इतना रजिस्टर्ड कैंडिडेट्स हैं। हालाँकि ये कोर्ट के सामने रखने वाली बात तो होती नहीं है न्यूज़पेपर की कटिंग, लेकिन फिर भी न्यूज़पेपर ने ये सही ही कटिंग एनटीए से लेकर के डाला है, तो उसके अकॉर्डिंग चौबीस हज़ार दो सौ छियालीस कैंडिडेट आ रहे हैं, लेकिन एनटीए इनको पंद्रह हज़ार नाइन्टी थ्री कैंडिडेट्स ही बता रहा है। अभी ये कितने सच्चाई है ये तो कह नहीं सकते इसमें, लेकिन एनटीए ने तो इसका भी जवाब दे दिया है, जो नौ और दस को विंडो ओपन हुई थी उसका भी रिप्लाई दे दिया है। तो कहने का मतलब ये है कि एनटीए की तरफ से बिल्कुल साफ है, एनटीए यही कह रहा है कि ये पेपर मास लेवल पर लीक नहीं हुआ है। अब बात करें कि इसकी कितनी पॉसिबिलिटी हो सकती है री नीट की, तो दोस्तों मैं आपको बताऊँ कि री नीट के संकेत अभी ऐसे मिल नहीं रहे हैं। अभी टेन परसेंट पॉसिबिलिटी लग रही है री नीट की, नाइन्टी परसेंट ऐसा लग रहा है कि अभी री नीट नहीं होगा। ऐसा हो सकता है कि जिन सेंटर पर गड़बड़ी हुई है उन सेंटर का एग्जाम वापस से कंडक्ट करवा लिया जाए, ये भी पॉसिबिलिटी हालाँकि कम है, लेकिन ऐसा हो सकता है। पटना और हजारीबाग के सेंटर पर दोबारा एग्जाम कंडक्ट करवाया जा सकता है, लेकिन इसकी भी पॉसिबिलिटी कम ही लग रही है। और री नीट की पॉसिबिलिटी तो टेन परसेंट है, टेन परसेंट हो सकता है री नीट हो जाए, बाकी नाइन्टी परसेंट ऐसा लग रहा है कल की हियरिंग के अकॉर्डिंग, क्योंकि कल कोर्ट ने ऐसा कोई संकेत नहीं दिया कि ये पेपर मास लेवल पर लीक हुआ है, ऐसा कोई संकेत नहीं मिला है। क्योंकि बीच-बीच में जब पिटिशनर अपने याचिका पर बोल रहे थे तब बीच-बीच में सीजेआई ने ये कहा है कि इससे हम ये आइडिया नहीं लगा सकते कि ये मास लेवल पर लीक हुआ है, इससे हम ये आइडिया नहीं लगा सकते कि ये पेपर, अ, काफी स्टूडेंट को पहुँचा है। तो इस प्रकार की कार्रवाई हुई थी कल कोर्ट में। मैं सोचता हूँ कि कोर्ट की जो प्रोसीडिंग है, कोर्ट की जो हियरिंग है, कल आपने भी सुनी होगी और अभी तो ये ऑनलाइन चलती है, हर एक स्टूडेंट ने सुनी होगी। आपने भी आइडिया लगाया होगा कि री नीट की पॉसिबिलिटी कितनी है, आपने भी आइडिया लगा लिया होगा। Counselling कब से स्टार्ट होगी, तो इसमें जो एसजी हैं उन्होंने बोला कि 24 July से Counselling हम स्टार्ट कर रहे हैं। तो इस पे सीजेआई ने कहा कि अभी 22 को ही हम फैसला ले लेंगे, दोपहर तक लंच से पहले पहले ही इसका फैसला आ जाएगा। तो Counselling तो 24 से स्टार्ट होनी है, तो उसमें अगर री-नीट होता है तो Counselling ऑटोमेटिक कैंसिल हो जाएगी, उसमें तो कोई इतना बड़ा इश्यू नहीं है Counselling स्टार्ट होने का। तो देखो मेरे अकॉर्डिंग अभी री-नीट की पॉसिबिलिटी बहुत कम हो गई है, यानी कि टेन परसेंट ही ऐसा लग रहा है कि री-नीट हो जाए या फिर पटना और हजारीबाग जैसे सेंटर पर दोबारा से एग्जाम हो जाए, ऐसा भी हो सकता है। तो अभी देखते हैं 22 को क्या डिसीजन आ सकता है। मैंने मेरी जो पॉसिबिलिटी थी वो बता दी है, जो मेरे अकॉर्डिंग क्या हो सकता है ये मैंने आपको बता दिया है। बाकी 22 को जैसे ही हियरिंग होगी उसका जो भी आउटकम होगा मैं आपको इन्फॉर्म कर दूँगा। तो मिलेंगे नई अपडेट के साथ नए वीडियो में, आपसे फिर से मुलाकात होगी। तब तक के लिए जय हिंद।